हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज हम बेडशीट का यूज़ करेंगे जिसमें इजी ट्रिक से हम बनाएंगे बहुत सारे पॉकेट वाले bag. 15.5 बाय 11 इंचेस का इसका नाप है और दो रेक्टेंगल पीस ही सिर्फ लेने हैं और ना ही फॉर्म लेना है ना ही नोनो। इजी तरीके से बहुत सारी जगह वाली हम बैग बनाएंगे। तो यहाँ पे हम इसमें राइस बैग का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले हमने जो दो रेक्टेंगल पीस लिए थे उसे लेना है, इसे फोल्ड करके यहाँ से राउंड शेप देना है। इसी तरीके से आपको दूसरा पार्ट रेडी कर लेना है। देखिए यहाँ से हमने कट कर लिया है और ये देखिए कुछ ऐसा शेप आ जाएगा। और हमने दो पीसेस यहाँ पे सेम नाप से कट किए हैं, आप देख सकते हो। आप कोई भी कपड़ा यूज़ कर सकते हो, कोई भी आटा बैग, बुकरम यूज़ कर सकते हो। अब हमने 16 बाय 1 इंचज़ के ये बेल्ट लिए हैं जिसे हमें यहाँ पे अटैच करने हैं और दूसरे पार्ट में भी आप ऊपर की साइड अटैच कीजिएगा। देखिए इस तरीके से दोनों पार्ट में आपको अटैच करने हैं। अब हम इसी के नाप से अस्तर कट करेंगे और राइस बैग कट करेंगे। पहले नीचे राइस बैग रखिएगा, उसके ऊपर अस्तर, फिर इसके ऊपर ये हमारा मेन पार्ट रखिएगा। अब हमें क्या करना है, ऊपर से स्टिच करना स्टार्ट करना है। देखिए मैं बताती हूँ, यहाँ से और यहाँ से स्टार्ट करिए और यहाँ तक स्टिच करें, सेंटर में थोड़ी सी जगह छोड़ें। फिर जहाँ पे आपने जगह छोड़ी है ना, तो जहाँ पे आपने जगह छोड़ी है ना वहाँ से आपको इसे सीधा करना है और जहाँ पे राउंड शेप है वहाँ पे छोटे-छोटे ऐसे नॉचेस लगा दीजिए ताकि ये सीधा करे तो इसकी फिनिशिंग बहुत ही प्यारी सी आ सके। तो आप देख सकते हो हमने नॉचेस लगा लिए हैं और जहाँ पे हमने थोड़ी सी जगह छोड़ी थी वहाँ से सीधा किया है। अब इसके ऊपर टॉप स्टिच करेंगे इस तरीके से यहाँ पे पैक करके पूरे राउंड में आपको टॉप स्टिच कर लेना है। टॉप स्टिच हो जाए उसके बाद आपको क्या करना है, देखिए ये जो सीधी साइड है बेडशीट की उसे अंदर की साइड रखिए। ऐसे अस्तर को हमें बाहर की साइड रखना है दोनों को और यहाँ पे 1 इंच इस पे मार्किंग कीजिए। देखिए नीचे की ओर दोनों साइड से हमने 1 इंच इस पे मार्किंग की। अब 6.5 इंच पे हम यहाँ पे सीधी लाइन या फिर मार्किंग कर लेंगे। इसके सामने की साइड भी हम मार्किंग करेंगे, नीचे 1 इंचेस, ऊपर की ओर 6.5 इंचेस। अब देखिए 6.5 इंचेस की ये जो मार्किंग हुई है ना उसे आपको मिला लेना है। देखिए कुछ इस तरीके से यहाँ पे तो ये हमारा मिल चुका है। अब यह ये जो मार्किंग के उसके ऊपर आपको स्टिच करना है तो एक पॉकेट बन के रेडी हो जाएगा। अब हम दूसरी साइड से ऐसे फोल्ड करेंगे और पीछे की साइड से भी ऐसे फोल्ड करना है। देखिए और फिर हमने ये देखिए 1 इंच इस पे जो जगह छोड़ के स्टिच किया था उसे ऐसे पकड़ते हुए पैक करना है। देखिए अलग अलग से आपको स्टिच करना है, सारे जोड़ने नहीं है। देखिए जैसे मैं दिखा रही हूँ वैसे ही आपको करना है। तो यहाँ पे टोटल तीन पॉकेट बन के रेडी हो गए हैं और सबका अलग अलग से उसका जगह है, जिसकी वजह से बहुत सारा सामान इसके अंदर रह सकता है। और यहाँ पे हम अटैच करेंगे वेलक्रो। सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें हमने कुछ भी खर्च नहीं किया है, ना ही जिप का अटैच किया है। और देखिए बहुत सारी चीज़ें इसमें आप अच्छे से ऑर्गेनाइज कर सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। बिल्कुल हमारी बैग बनकर रेडी हो गई है, एकदम रेडी टू यूज़ है। और यहाँ पे वेलक्रो अटैच बंद करके आप लॉक भी कर सकते हो बैग को। तो आपके पास छोटे बच्चे हैं तो ऐसी छोटी मोटी चीज़ें भी आप रख सकते हैं, बड़ी बच्ची है या फिर खुद का सामान रख सकते हैं। आई होप आज का वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत। वीडियो पूरा देखने के लिए थैंक यू.